IPL की 10 टीम्स में से एक है पंजाब किंग्स। IPL 2022 में पंजाब ने एकदम अटैकिंग T20 style वाला क्रिकेट खेला और ये बता दिया कि बेशक हम ट्रॉफी ना जीते, इस गेम को एंजॉय तो पूरा करके ही जाएंगे। लेकिन इस तरह की क्रिकेट में रिस्क हमेशा हाई रहता है और पंजाब की टीम ये रिस्क लेकर पछताई भी। उनका ये अटैकिंग अंदाज उनका भाग्य बहुत ज्यादा नहीं बदल पाया और इस सीजन पंजाब वाले चाहेंगे कि ऐसा दोबारा ना हो और इसके लिए उन्हें सबसे पहले अपनी स्क्वाड तैयार करनी होगी। पर्स में कितने पैसे हैं? पंजाब की स्क्वाड में अभी 16 खिलाड़ी हैं। उनको 9 स्लॉट्स के लिए भर्ती करनी है, जिसमें ज्यादा से ज्यादा 3 विदेशी खिलाड़ी हो सकते हैं और इसके लिए उनके पर्स में 32.2 करोड़ रुपए हैं। पंजाब किंग्स की परफॉर्मेंस। अब पंजाब को किन खिलाड़ियों को खरीदना है उस पर आने से पहले इनकी बीते साल की परफॉर्मेंस पर नजर डाल लेते हैं। बीते साल पंजाब ने माई वे और हाईवे वाला अप्रोच रखा, लेकिन इनका ये अप्रोच बहुत ज्यादा सफल नहीं हुआ, क्योंकि इस अप्रोच की बेसिक बात यही होती है कि आप सामने वाली टीम को डोमिनेट कर गेम को अपने हिसाब से चलाएं और ये टीम ऐसा करने में नाकाम रही, क्योंकि इनके प्लेयर्स एक यूनिट के रूप में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए। कभी ओपनर, कभी मिडिल ऑर्डर तो कभी बॉलर, सबने बारी बारी से टीम को डुबोया और इसी चक्कर में टूर्नामेंट खत्म होने तक वो छठे नंबर पर ही अटके रहे। ताकत। हालांकि इस सीजन ने पंजाब को काफी क्लैरिटी दी। सबसे पहली चीज तो उन्होंने लगभग हर मुकाबले को इंटरेस्टिंग बनाया। साथ ही अब लगता है कि पंजाब को पता है उनको कैसे क्रिकेट खेलना है और इसके लिए उन्होंने रिटेन भी खिलाड़ियों को उसी तरीके से किया है। इसके साथ टीम ने शिखर धवन को कप्तान भी बना दिया है। ऐसे में ये साफ है कि धवन पारी को संभालेंगे और बाकी बल्लेबाज आकर एकदम अटैकिंग मोड में असल T20 game दिखाएंगे और यही पंजाब की ताकत है, यही पंजाब ने बीते सीजन से सीखा है। कमजोरी। लेकिन इस सीख के बीच टीम में कई कमजोरियां भी दिखी। पंजाब के पास बैटिंग डेप्थ नहीं है। मिडल ऑर्डर तक वो स्ट्रॉन्ग नजर आते हैं, लेकिन उसके बाद लोअर मिडल ऑर्डर में इनके पास बॉल को अच्छे से हिट करने वाला ऑलराउंडर नहीं है। इसके साथ गेंदबाजी में टीम में कुछ कमियां हैं। कगिसो रबाडा, अर्शदीप सिंह बेहतरीन पेसर हैं, लेकिन इनके अलावा कोई और प्रूवन फास्ट बॉलर नहीं है। अगर इन दो के ऑफ डे होते हैं तब टीम को कौन बचाएगा? इनको नहीं जाने देना था। अब एक नजर टीम द्वारा रिलीज किए गए खिलाड़ियों पर डालें तो पंजाब ने कई सारे खिलाड़ियों को जाने दिया। इसमें उनके पूर्व कप्तान मयंक अग्रवाल भी शामिल रहे। पंजाब का मयंक को बाहर का रास्ता दिखाना बिल्कुल शॉकिंग नहीं था, क्योंकि मैनेजमेंट एक क्लियर माइंडसेट पर चलने की कोशिश कर रहा है और वो टीम में एक से ज्यादा एंकर नहीं चाहते। लेकिन इन्हें ओडियन स्मिथ को नहीं जाने देना चाहिए था। आरसीबी फैंस को ओडियन का नाम बड़े अच्छे से याद होगा, क्योंकि IPL 2022 में जब पंजाब ने अपना पहला मुकाबला खेला था उसमें ओडियन ही चमके थे। ओडियन ने उस मैच में 8 गेंदों में 25 रन बनाए थे। हाँ, बॉलिंग के समय ओडियन की इकॉनमी ज्यादा रहती है, लेकिन एक ऐसे ऑलराउंडर के साथ आपको रिस्क लेना ही होता है।
अब किसको खरीदे पंजाब किंग्स? खैर, बीती बातें पीछे छोड़कर अब पंजाब के फ्यूचर पर फोकस करते हैं और फ्यूचर में ऑक्शन ही आ रहा है जिसमें पंजाब को 9 खिलाड़ी खरीदने हैं। इसमें वो 3 विदेशी खिलाड़ियों को भी खरीद सकते हैं। तो अब सवाल है किसको खरीदना चाहिए। फ्रेंचाइजी को सबसे पहले अपना पेस अटैक मजबूत करना चाहिए। कगिसो अर्शदीप के अलावा एक और बढ़िया पेसर को टीम से जोड़े, एक अच्छे ऑलराउंडर की कमी को पूरा करें। हमारे हिसाब से क्या करें? अंत में Lallantop Sports की तरफ से पंजाब को यही राय होगी कि अच्छे गेंदबाज लाइए। आपकी टीम में वो ताकत है कि वो किसी भी दिन 190 से 200 रन बोर्ड पर टांग सकती है। अब आपको उन गेंदबाजों पे फोकस करना होगा जो आपके इन रन को डिफेंड कर पाए और नीचे आकर बैट चलाने वाले बल्लेबाज एक आध तो हर टीम के पास होने ही चाहिए। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को शूट किया है असद ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।